हेलो हेलो नमस्कार और स्वागत है आप सबका इंडी मसाला पॉडकास्ट के एक नए एपिसोड में और मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त Amit Shekhar Indie Masala. Indie Masala podcast जहां हम बात करते हैं हेल्थ, फिटनेस और अवेकनिंग की। आज है सीजन तीन का बावनवा episode, fifty second episode and welcome to all the listeners. आप सबको बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ, आप अपना समय देते हैं, आप अपना इंटरेस्ट दिखाते हैं। इंडी मसाला पॉडकास्ट अभी दुनिया के टॉप ट्वेंटी सबसे ज़्यादा शेयर किए जाने वाले पॉडकास्ट में से एक बन गया है। उसके लिए आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया और धन्यवाद। आज हम बात करने वाले बड़े एक इंटरेस्टिंग केमिकल की जिसके बिना आप शायद किसी को प्यार ना कर पाएँ, Love Hormone oxytocin. कितना जानते हैं आप इसके बारे में, ये भी चेक हो जाएगी। साथ के साथ ये पता चलेगा कि ये क्या-क्या दूसरी चीज़ें हमारे बॉडी में करता है। 2012 की एक रिसर्च में पता चला कि जो नए लवर्स होते हैं, लव बर्ड्स होते हैं, उनमें significantly high level of oxytocin देखी जाती है as compare to those who are not in love. So oxytocin the love hormone, but oxytocin is खाली ये, अ, प्यार के लिए रिलेटेड नहीं है, ये हमारी बॉडी में तभी भी रिलीज होता है जब भी, अ, सेक्सुअल एक्टिविटी हो रही होती है, या फिर ये हमारे ऑर्गेज्म के इंटेंसिटी को भी कंट्रोल करता है। 2013 की रिव्यू से पता चला कि रिलेशनशिप इन्हेंसिंग इफेक्ट्स हैं oxytocin के। तो जैसे आप किसी पे ट्रस्ट कर पाते हैं, उसमें oxytocin का हाथ है। आप किसी को प्यार से देखते हैं, गेजिंग, उसमें oxytocin का हाथ है। एम्पैथी, पॉजिटिव रिलेशनशिप मेमोरीज में oxytocin का हाथ है। यहाँ तक कि फिडेलिटी में आप कितने निष्ठावान रहेंगे अपने पार्टनर से, उसमें भी oxytocin का हाथ होता है। ऐसे रिसर्च कहा जा, बता जा रहा है। पॉजिटिव कम्युनिकेशन में oxytocin का हाथ होता है और प्रोसेसिंग ऑफ, अ, बॉन्डिंग क्यूज कि किसी से बॉन्ड करना है, वो, अ, इसमें oxytocin का हाथ रहता है। तो oxytocin है क्या? ये एक naturally occurring, naturally produced neurotransmitter है, हार्मोन है, और ये बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है ओवरऑल रिप्रोडक्शन में, फीमेल्स में, खासकर जब भी प्रेगनेंसी के जो लास्ट, अ, समय होता है तो उस समय में कॉन्ट्रैक्शन, यूटेराइन कॉन्ट्रैक्शन को ट्रिगर करने के लिए इसका रिलीज होता है। और साथ के साथ बच्चा जब भी पैदा होता है तो माँ बच्चे को जब ब्रेस्ट फीड करती है उसमें oxytocin बहुत इंपॉर्टेंट रोल करता है। मेल्स में स्पर्म के मूवमेंट में, अ, अ, oxytocin का हाथ है। और ये बनता कहाँ है? ये हमारे ब्रेन में हाइपोथैलेमस नाम की जगह है जो ब्रेन के बेस में होती है, वहाँ पे oxytocin बनती है और रिलीज होती है हमारी बॉडी में पिट्यूटरी ग्लैंड के थ्रू। oxytocin का, अ, दो और हार्मोन्स हैं जिनको हैप्पी हार्मोन्स की कैटेगरी में रखा जाता है, जो है डोपामिन और सेरोटोनिन। उनके साथ इसका क्या रिलेशनशिप है तो वापस रिपीट करूंगा, ऑक्सी, डोपा, सेरो, ये तीनों मिलके हैप्पी हार्मोन्स कहे जाते हैं। अगर आप किसी व्यक्ति से या किसी चीज़ से अट्रैक्ट होते हैं तो आपकी ब्रेन डोपामिन रिलीज करती है। डोपामिन रिलीज के बाद आपकी बॉडी में सेरोटोनिन के लेवल्स इंक्रीज होते हैं और फिर oxytocin आपकी बॉडी प्रोड्यूस करती है। तो ये जो साइकिल है ना, ये तीनों एक हैप्पी हार्मोन की सिचुएशन पैदा करते हैं।
और जैसे ही आपकी बॉडी में oxytocin रिलीज हुई, इस साइकिल के अंत में आपके एक सर्ज ऑफ पॉजिटिव इमोशंस आप फील करेंगे। So when you hug someone, when you meet someone, a very close friend, और उनको मिलने के बाद जो खुशी होती है ना, ये oxytocin का हाथ है उसके पीछे में। Oxytocin आपको रिलैक्स भी करता है, किसी पे ट्रस्ट करने की एबिलिटी देता है और ओवरऑल साइकोलॉजिकल स्टेबिलिटी में मदद करता है। यहाँ तक देखा गया है कि जिन बच्चों में oxytocin के लेवल कम होते हैं उनमें ऑटिज्म देखी जाती है, जो मंदबुद्धि होना, और इसके इलाज में भी इसके ऊपर में रिसर्च चल रहा है क्या oxytocin दे करके उसको इलाज किया जा सकता है। माँ का और oxytocin का तो एकदम बहुत ही क्लोज कनेक्शन होता है। तो चाहे वो लेबर में जा रहे हों माता, तो यूटेराइन कॉन्ट्रैक्शन के लिए लगती है, या फिर जैसे ही डिलीवरी होने के बाद जो यूटरस है उसको अपनी नेचुरल शेप रीगेन करने में oxytocin मदद करती है। ब्रेस्ट फीडिंग में जैसे ही बच्चा माँ को क्लच करता है, माँ के पास जाता है, सकल करने की कोशिश करता है, तो बॉडी में सर्ज ऑफ oxytocin होती है और सिग्नल जाती है ब्रेन से कि अभी ब्रेस्ट जो है वो मिल्क को छोड़े और मिल्क फ्लो हो। हालांकि इसके दूसरे जो साइड इफेक्ट देखने को मिले हैं ना इंसानों में नहीं, जानवरों में। तो जैसे इंसानों को पता चल गया oxytocin देने से जानवर मैमल्स जो हैं वो मिल्क सिक्रीट करते हैं, तो खासकर वो मैमल्स जैसे गाय भैंस जिनके बच्चे मर जाते हैं, तो उनको जो स्टिमुलस नहीं मिल पा रही होती है कि बच्चा गया सकल किया तो मिल्क रिलीज हुई oxytocin नेचुरली, तो उसकी जगह पे किसानों ने उन्हें oxytocin के इंजेक्शन देना चालू कर दिया। This is now considered animal cruelty and abuse. तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इसके ऊपर में काफ़ी ध्यान दिया है और प्राइवेट जो प्रोडक्शन oxytocin का वो बंद कर दिया गया है, केवल सरकारी uh, जो फैक्ट्रीज हैं वहीं पे बनाया जाता है। हालांकि आपको बताना चाहूँगा कि इस excessive use of oxytocin in the milch animals has resulted into lot of complication for girls, specifically young girls who are reaching puberty. तो उनकी प्यूबर्टी बहुत जल्दी आने लगी, ब्रेस्ट इनलार्जमेंट डेवलपमेंट बहुत ज़्यादा देखा जाने लगा। So positive uh, steps has been taken in that direction, and that was the negative side of oxytocin, but not the naturally occurring one which is found in our body. Bonding के लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। तो जैसे माँ अपने बच्चे से बॉन्ड करती है, बार बार फ्रीक्वेंटली जाके बच्चे को चेक करती है, affectionately touch करना, बच्चे को छूना सहलाना, बच्चे से गाना गाना और एक ख़ास तरीके से बातचीत करना। मैं ये सारी चीज़ें अभी सोच रहा हूँ। तो हमारे घर में सिम्बा आए हैं दो तीन महीने से। सिम्बा हमारे कैट हैं और तीन चार महीने के हैं वो। हमारी जो धर्मपत्नी जी हैं वो सारे लक्षण दिखाती हैं और फ्रीक्वेंटली उसके चेक करते रहती हैं कैसा है सिम्बा, क्या कर रहा है, उसको टच करना, उससे अलग भाषा में बात करती हैं, उसके लिए गाना भी गाती हैं, उसके लिए खाना बनाती हैं, उसको साफ़ सुथरा रखने के तो grooming, bathing behaviors ये सब देखा जाता है और ये दोनों तरफ होता है। तो मदर और किड दोनों में oxytocin की रिलीज इक्वली होती है जब भी माँ बच्चे से बॉन्ड कर रही होती है। तो वापस रिपीट करना चाहूँगा, ये खाली ह्यूमंस में नहीं, डॉग्स एंड कैट्स में भी होता है। डॉग ज़्यादा oxytocin रिलीज करते हैं as compare to cats, but जब भी कैट आपकी पर कर रही हो और टेल उठा के आपके आजू बाजू घूम रही हो, that point in time उसके बॉडी में oxytocin के लेवल्स बढ़ी हुई होती है। और क्या पेट्स हमारे oxytocin लेवल को बढ़ाते हैं, डेफिनेटली बढ़ाते हैं। एंड that is why लोग कहते हैं कि बिल्ली के या अपने पेट को एक बार पेट करेंगे, उसको सहलाएँगे तो आपका बॉडी रिलैक्स हो जाता है। Yes, because your body is releasing oxytocin, the love hormone. So father से होता है क्या, फादर्स रिलीज करते हैं कि खाली माताएँ रिलीज करती हैं? फादर भी रिलीज करते हैं, खासकर जब ये वो बच्चों को कुछ नई चीज़ दिखा रहे हो, एक्सप्लोर करा रहे हो, तो उस समय उनकी बॉडी में oxytocin की लेवल बढ़ी हुई होती है। फिडेलिटी एक तरह का रिवॉर्ड हार्मोन का काम करता है, तो अगर आप अपने एक पार्टनर से फिडेलिटी रखते हैं, oxytocin आपको उस तरफ ले जाने की कोशिश करता है, क्योंकि जब भी आप एक नोन पार्टनर से क्लोज रहेंगे, सेक्सुअल इंटरेक्शन में रहेंगे, तो आपकी बॉडी में oxytocin ज़्यादा रिलीज होती है। हालांकि इसके ऊपर भी रिसर्च आगे चालू है। मेडिसिनल यूसेस कुछ होता है क्या? यस, इंसानों में होता है। प्रेगनेंसी के एकदम लास्ट में जब भी यूटरी यूटेराइन कॉन्ट्रैक्शन को स्टार्ट करना होता है, तभी oxytocin की दवाई दी जाती है। और इवन आफ्टर लेबर कुछ लोगों में जब, कुछ माताओं में जब भी ब्लीडिंग ज़्यादा होती है, उसको ब्लीडिंग को रोकने के लिए भी चाइल्ड बर्थ के बाद और इवन अबॉर्शन के बाद oxytocin दिया जाता है। सो पोस्टपार्टम डिप्रेशन में भी oxytocin के कम लेवल देखे गए हैं, जो कि बच्चों के पैदा होने के बाद माताओं में डिप्रेशन देखा जाता है, जिसके बड़े भयानक खतरनाक अंजाम भी सुनने में आते हैं। तो अभी रिसर्च चालू है इसके ऊपर में कि क्या oxytocin से इसकी ट्रीटमेंट की जा सकती है। साथ के साथ सब्सटेंस अब्यूज़, चाहे वो सॉलिड हो या फिर लिक्विड अब्यूज़ हो, उसमें ट्रीटमेंट के लिए रिसर्च चालू है। आप अपने बॉडी में, अभी तो ज्ञान की बात होगी, अपनी बॉडी में नेचुरली oxytocin के लेवल को कैसे बढ़ा सकते हैं कि आप ज़्यादा अच्छे इंसान बन सके। तो सबसे पहले नंबर वन पे आता है योग करना। योग करने से आपकी एंग्जाइटी के लेवल कम होते हैं, स्ट्रेस कम होता है, बेटर स्लीप आती है और आपकी बॉडी नेचुरली oxytocin रिलीज करती है। दूसरा नंबर टू हैक मुझे बहुत पसंद है, वो है लिसनिंग और मेकिंग म्यूजिक। आप अपने पसंदीदा म्यूजिक सुनते हैं, आप रिलैक्स होते हैं, आपकी बॉडी में oxytocin रिलीज होती है। जो लोग गाना गाते हैं या जो लोग कंपोज करते हैं, बैंड में हैं, अगर आपको एक कंपोज किया हुआ सॉन्ग प्ले करने को दिया जाए वर्सेस आपको बोला इम्प्रोवाइज़ करो, तो जब भी आप इम्प्रोवाइज़ कर रहे होते हैं तो अभी बॉडी में ज़्यादा oxytocin रिलीज़ होती है। इसके पीछे कारण है, बैंड में जब भी oxytocin के लेवल ज़्यादा होंगे तो, तो ज़्यादा कोऑपरेशन होगी, ट्रस्ट होगा, एक दूसरे में कम्युनिकेशन हो रहा होगा। तो किसी भी टीम में, टीम को सक्सेसफुल होने में oxytocin का वेरी वेरी इंपॉर्टेंट रोल है, बिकॉज आप कोऑपरेट करेंगे, आप ट्रस्ट करेंगे एक दूसरे पे, आप एक दूसरे से कम्युनिकेट करेंगे कम्युनिकेट करेंगे। तो आपको देखना है कि क्या आप जो टीम वर्क कर रहे हैं, चाहे वो फैमिली में हो, चाहे आपके कॉर्पोरेट में हो, आपके आजू बाजू में हो, क्या ट्रस्ट है क्या एक दूसरे में। एक रिसर्च में देखा गया कि पेशेंट्स जिनकी बहुत बड़ी सर्जरी हुई थी, ओपन हार्ट सर्जरी, वैसे 20 लोगों को रेगुलर म्यूजिक सुनाई गई तो उनके बॉडी में oxytocin के लेवल बढ़े हुए पाए गए एज कंपेयर टू पीपल जिनकी ओपन हार्ट सर्जरी हुई थी बट जिनको म्यूजिक नहीं सुनाया गया। तो music has a definite connection with oxytocin, हमारे मूड को इम्प्रूव करता है और हमारी बॉडी में Oxytocin के लेवल को बढ़ाता है। मसाज करना या मसाज देना बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें oxytocin के लेवल्स बढ़ते हैं। तो go for full body massage whenever you get a chance to. Sharing feelings, hugs, handshakes, hand squeezing, kiss, ये जो आप अपने एक दूसरे को अपनी फैमिली में, अपने दोस्तों में, अपने लवर से जब ये प्यार दिखाते हैं तो आपकी बॉडी में oxytocin के लेवल्स बढ़े होते हैं, बढ़ जाते हैं। Spending time with friends increases the level of oxytocin in your body. Meditation से आप अपने बॉडी के oxytocin के लेवल को बढ़ा सकते हैं। Having meaningful positive conversation with somebody can increase the level of oxytocin in your body. माताएं बहनें जो अपने बहुत प्यार से, और इवन जो भाई लोग भी हैं जो कुकिंग एंजॉय करते हैं, अपने पसंदीदा खाना बनाना दूसरों के लिए, उनको खिलाना, साथ में बैठ के खाना, it increases the level of oxytocin in your body. Having sex definitely has its positive uh, effects on the oxytocin level. Even the climax and the orgasm is related with uh, oxytocin. Apart from sex, cuddling, uh, hugging each other uh, can re- release more oxytocin in your body. So किसी के लिए कुछ अच्छा करना, किसी को गिफ्ट दे देना, किसी की हेल्प करना, डोनेट करना, किसी चीज़ के लिए वॉलंटियर करना, ये सब चीज़ भी आपके बॉडी में oxytocin, Love Hormone के लेवल को बढ़ाते हैं। और आखिरी में पेट्स, चाहे डॉग हो चाहे कैट हो, जब भी आप उनसे प्यार से बात करते हैं, उनको पेट करते हैं, उनकी केयर करते हैं, तो ना केवल आपकी बॉडी में oxytocin रिलीज़ होती है बल्कि आपके पेट की बॉडी में भी oxytocin रिलीज़ होती है। तो ये था हमारा छोटा सा टॉपिक Love Hormone के ऊपर में। उम्मीद है आपको कुछ नई इन्फॉर्मेशन मिली होगी। Do take care of your love hormone. Uh, wishing you all a fantastic week ahead. See you in the next week. Bye bye. Take care.